भारी बारिश के चलते प्रदेश में बने बाड के हालातों को लेकर नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि लोगों को बाड से बचाने के लिए पांच रेडी टू मूव टीम रिजर्व रखी हैं, टीन हेलिकॉप्टर रेस्क्यू के लिए रखे गए हैं, SDRF, NDRF की टीम सभी प्रभ गाउ में पानी भरा हुआ है, विदीशा की चार तेहसिल भारी बारिश से प्रभावित हुई हैं, और सो गाउ प्रभावित हैं, सिहोर के कुछ गाउ भी प्रभावित हुए हैं, ब्यावरा भोपाल में भी रस्क्यू ऑपरेशन चला है, 385 फीडर भोपाल में कल खराब अभी भी 30 फीडर बंध हैं, जो चल्द ठीक होंगे इन में से 385 कल खराब हुए थे, जो जोर की पानी के साथ आनी आई थी, 100 से अधिक पेड़ विधुत की लाइनों के उपर गिर गए थे, 385 फीडर जो खराब हुए थे, 30 छोड़कर सारे के सारे फीडरों पर विधुत सप्लाई चालू हो गई है, खुल 30 बचे हैं, 385 में स और जो 30 बचे हैं, उनमें भी 12 से 2 के बीच में विधुत सप्लाई पूरी हो जाएगी और सामान इस्तिती आ जाएगी विपक्ष के आरोपों पर मिश्रा ने पलड़वार करते हुए कहा कि कॉंग्रस के नेता घर बैठे बस ट्विट कर रहे हैं, कहीं भी मौके पर नहीं आते CM शिवराज कल देर रात तक मौनिटरिंग करते रहे, अमिट शाह के दौरे को लेकर नरुत्तमिश्रा ने कहा कि कल उनका कारेक्रम बेहत महतुपून रहा Forensic Science University Lab की सौगात हमें मिली है, साथ ही चार राज्यों के CM के साथ भी कई मुद्दों पर चर्चा हुई हमारे मुख्यमंती रात में बारावजे किस्थान पे थे, बल्ला बहुन में रात में बारावजे कड़े हुए थे, वो हमको सिक्षा दे रहे है 440-777-111 रात में रहे हैं मुद्धून पर चर्चा है रात में रहे हैं लडावजे करिके साथिए एक तरचा है जोई इंडिया प्रेमियर स्किल बेस्ट उनिवर्सिटी रबिंटनाथ तेगो उनिवर्सिट आप देख रहे हैं दखल निवर्सिट